आजकल हमारे देश में मुफ्त की रेवड़ी बांटकर वोट बटोरने का कल्चर लाने की भरसक कोशिश हो रही है। ये रेवड़ी कल्चर देश के विकास के लिए बहुत घातक है। इस रेवड़ी कल्चर से देश के लोगों को और खास करके मेरे युवाओं को बहुत सावधान रहने की जरूरत है।
जब आप अपने दोस्तों के हजारों हजारों करोड़ रुपए के लोन फ्री में माफ कर देते हैं, ये फ्री की रेवड़ी है। जब आप विदेशों की यात्रा में जाते हैं और विदेशों की यात्रा के बहाने आप अपने चंद दोस्तों के लिए वहां ठेके लेते हैं विदेशी विदेशी सरकारों से, ये फ्री की रेवड़ी है।
क्या अमीरों का कर्जा माफी या कॉर्पोरेट टैक्स कट करना रेवड़ी है या अशरफी है? और क्या गरीब जनता जो बेरोजगारी और महंगाई से जूझ रही है, कम आय से जूझ रही है, उसका सहयोग करना जो कि एक कर्तव्य होता है सरकार का, ये रेवड़ी है या सहयोग है?
नमस्कार, आप देख रहे हैं 4PM, मैं हूं आपके साथ सिमरन। जनता के पैसों से जनता को फायदा पहुंचाने की योजनाएं, आम आदमी को सरकार की तरफ से मिलने वाली सुविधाएं, मिलने वाले पैसे, मिलने वाली मुफ्त बिजली, मिलने वाली फ्री स्वास्थ्य व्यवस्था, मिलने वाली फ्री बस सर्विस, इन सभी योजनाओं के जरिए केजरीवाल लगातार दिल्ली की सत्ता में बैठे हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ इन सभी कल्याणकारी योजनाओं को प्रधानमंत्री मोदी ने भरे मंच से मुफ्त की रेवड़ी बता डाला था, रेवड़ी कल्चर बता डाला था। प्रधानमंत्री मोदी के इस बयान को दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने लपक लिया था और मोदी समेत पूरी बीजेपी को निशाने पर ले लिया था। केजरीवाल ने तब से ही इसको अपना मुद्दा बना लिया था और आज एक बार फिर से दिल्ली में आम आदमी पार्टी के नेताओं ने एक बार फिर से इसे अपना हथियार बनाते हुए अपने कैंपेन का हिस्सा बना लिया। केजरीवाल ने अपने इस कैंपेन का नाम दिया रेवड़ी पर चर्चा। रेवड़ी पर चर्चा कैंपेन लॉन्च करने के दौरान केजरीवाल ने छह रेवड़ियों का जिक्र किया। इसके साथ ही बीजेपी पर बड़ा हमला बोला। केजरीवाल ने कहा कि अगर दिल्ली में बीजेपी आ गई तो बिजली और पानी के बिल भरने पड़ेंगे।
केजरीवाल ने कहा कि बीजेपी शासित 20 राज्यों में 24 घंटे बिजली नहीं रहती। गुजरात में 30 साल से बीजेपी की सरकार है, वहां ना तो बिजली मुफ्त मिलती है ना ही 24 घंटे बिजली आती है। ये टेक्निकल मामला है, हम इंजीनियर हैं, हमको 24 घंटे बिजली दे, देनी आती है, उनको नहीं आती है। और भी केजरीवाल ने क्या कुछ कहा है आप खुद ही सुन लीजिए।
पहली रेवड़ी है दिल्ली में फ्री बिजली और नो पावर कट, 24 घंटे बिजली और फ्री बिजली, <coughs> ये पहली रेवड़ी है। अब याद करो दिन हमारे से पहले जब दिल्ली में कांग्रेस की सरकार थी, शीला दीक्षित जी की सरकार थी, उन दिनों में 8 से 10 घंटे के पावर कट रोज लगते थे। हमने आके दिल्ली में 24 घंटे बिजली की, अब दिल्ली में पावर कट नहीं लगते। इनके 20 राज्यों में से, बीजेपी के जो 20 राज्य हैं, इन 20 राज्यों में से एक भी राज्य ऐसा नहीं है जहां 24 घंटे बिजली हो। गुजरात में 30 साल से इनकी सरकार है, फिर भी वहां पावर कट लगते हैं। 30 साल में भी ये 24 घंटे बिजली नहीं दे पाए वहां। क्यों? क्योंकि ये टेक्निकल मामला है। हम इंजीनियर हैं, हमें 24 घंटे बिजली देनी आती है, उनको नहीं आती। तो 20 राज्यों में जहां उनकी सरकार है, उनमें से एक भी राज्य में ये 24 घंटे बिजली नहीं दे पाए। हमारे से पहले यहां दिल्ली में लंबे लंबे, तो अगर दिल्ली में आम आदमी पार्टी को वोट नहीं दिया, बीजेपी को वोट दिया, तो दिल्ली के अंदर भी 8 से 10 घंटे के पावर कट लगने चालू हो जाएंगे। तो कमल का बटन दबाने से पहले सोच लेना कि आप लंबे लंबे पावर कट के लिए बटन दबा रहे हो, नहीं तो झाड़ू का बटन दबा देना। और अगर दूर जाने की जरूरत नहीं है, उत्तर प्रदेश में फोन करके देख लो कितने घंटे पावर कट लगते हैं। आप में से तो बहुत सारे होंगे उत्तर प्रदेश से, बिहार से, बिहार फोन करके देख लो, राजस्थान फोन करके देख लो, मध्य प्रदेश फोन करके देख लो, कितने घंटे के पावर कट लगते हैं। हमारी तो मुश्किल से 10 साल भी नहीं हुए सरकार बने, हमने दिल्ली में 24 घंटे बिजली कर दी, बिजली फ्री कर दी।
अरविंद केजरीवाल ने रेवड़ी अभियान लॉन्चिंग के दौरान मौके पर कहा कि आज से रेवड़ी अभियान शुरू हो रहा है और उस रेवड़ी चर्चा अभियान को हम गली मोहल्ले तक ले जाएंगे। जनता से जानेंगे कि उन्हें ये मुफ्त की सुविधाएं चाहिए या नहीं चाहिए। उन्होंने कहा कि हम दिल्ली की जनता के पैसे से उन्हें मुफ्त की सुविधाएं दे रहे हैं, तो इसमें दिक्कत क्या है? जनता के पैसों को हम जनता के बीच में ही ला रहे हैं। इसी तरह हम करोड़ों के कर्जे माफ कर रहे हैं। हम रेवड़ी पर चर्चा अभियान के तहत दिल्ली में 65,000 बैठकें, अ, करेंगे, जिसके जरिए हम जनता को बताएंगे कि आम आदमी पार्टी की सरकार जनता को उनके ही पैसों से मुफ्त की 6 रेवड़ियां दे रही है और अगर बीजेपी यहां आ गई तो ये बंद हो जाएंगे।
दिल्ली के चुनाव सर पे आ गए हैं और आज से हम एक पूरी दिल्ली के अंदर नया कैंपेन लॉन्च करने जा रहे हैं। उस कैंपेन का नाम है रेवड़ी पे चर्चा। पूरी दिल्ली के अंदर, हर गली के अंदर, हर मोहल्ले के अंदर, हर सोसाइटी के अंदर टोटल मिला के पैंसठ हजार मीटिंग की जाएंगी, छोटी-छोटी मीटिंग की जाएंगी। और उन छोटी-छोटी मीटिंग्स के अंदर हमारे कार्यकर्ता, हमारे मंडल अधिकारी, मंडल अध्यक्ष, बूथ अधिकारी, बूथ अध्यक्ष, बूथ की टीम्स, ऊपर के हमारे जितने कार्यकर्ता और पदाधिकारी हैं, वो जनता के बीच में जाएंगे और उन्हें बताएंगे ये पैम्फलेट है, ये दो तरह का पैम्फलेट है, ये पर्चा बांटा जाएगा। इस पर्चे की कॉपी एक बारी सबको, संदीप सबको कॉपी बंटवा देना यहाँ पे पैम्फलेट की। आ, ये पर्चा बांटा जाएगा। इस पैम्फलेट में के ज़रिए हम जनता को ये बता रहे हैं कि दिल्ली में हमने काम तो बहुत सारे किए, मोटे-मोटे तौर पे छः मुफ्त की रेवड़ी हमने दिल्ली के लोगों को दी है। प्रधानमंत्री जी कई मंचों से और कई बार ये बोल चुके हैं कि केजरीवाल दिल्ली में मुफ्त की रेवड़ी दे रहा है, ये मुफ्त की रेवड़ी बंद होनी चाहिए। तो हम दिल्ली की जनता को बताना चाहते हैं भाई हाँ, हम ये छह मुफ्त की रेवड़ी दे रहे हैं। बीजेपी खुलेआम कह रही है कि ये छह मुफ्त की रेवड़ी बंद होनी चाहिए। दिल्ली की जनता हमें बताए कि ये छह मुफ्त की रेवड़ी चाहिए कि ये छह मुफ्त
अब जरा फ्री की रेवड़ी के बारे में हम आपको बताते हैं, जिसके दम पर केजरीवाल एक बार फिर से दिल्ली में सरकार बनाने की कोशिश में जुटे हैं। केजरीवाल ने कहा कि हमारी पहली रेवड़ी है मुफ्त बिजली। आज बीजेपी की 20 राज्यों में सरकार है, लेकिन एक भी राज्य ऐसा नहीं है जहां मुफ्त की बिजली मिल रही हो। इनके राज्यों में लंबे लंबे कट लगते हैं, हम 24 घंटे बिजली देते हैं। दूसरी रेवड़ी है मुफ्त में पानी, हम आपको मुफ्त में पानी दे रहे हैं। अगर बीजेपी का बटन दबा दिया तो ये मुफ्त का पानी भी बंद हो जाएगा। तीसरी रेवड़ी मुफ्त शिक्षा, हम अच्छे स्कूल बना रहे हैं, वर्ल्ड क्लास शिक्षा देने का काम कर रहे हैं। चौथी मुफ्त की रेवड़ी है मुफ्त की बस यात्रा, आज महिलाएं बस में मुफ्त में सफर कर रही हैं। पांचवी मुफ्त की रेवड़ी है मोहल्ला क्लिनिक, मुफ्त स्वास्थ्य सुविधा, आज मोहल्ला क्लिनिक में मुफ्त स्वास्थ्य सुविधा मिल रही है। अगर बीजेपी को वोट दे दिया तो ये सब कुछ मुफ्त की सेवाएं बंद हो जाएंगी। छठी फ्री की सेवा है बुजुर्ग तीर्थ यात्रा। सातवीं मुफ्त की रेवड़ी है महिलाओं को एक हजार रुपए प्रति माह देने का वादा। हमारी सरकार ने महिलाओं से जल्द ही एक हजार रुपए देने का वादा किया है, ये सुविधा भी हम देंगे।
दिल्ली और पंजाब दो ही राज्य हैं पूरे देश के अंदर जहाँ आम आदमी पार्टी की सरकार है और जहाँ बिजली फ्री है। उत्तर प्रदेश में फोन करके देख लो कितने हजार रुपए के महीने का बिल आता है। अगर दिल्ली के अंदर आपने बीजेपी को वोट दे दिया तो आपके कई कई हजार रुपए के फिर से हर महीने बिल आने चालू हो जाएंगे। तो अगर फ्री बिजली चाहिए, सस्ती बिजली चाहिए, 24 घंटे बिजली चाहिए, ये फ्री की रेवड़ी केवल आम आदमी पार्टी की सरकार दे सकती है। दूसरा है मुफ्त पानी। दिल्ली में हम पानी बीस हजार लीटर पानी हर महीने हर परिवार को मुफ्त देते हैं। इनके 20 राज्यों में से किसी भी राज्य के अंदर पानी मुफ्त नहीं है। जब मैं जेल गया था, पीछे से इन्होंने पता नहीं क्या गड़बड़ करी, कई लोगों के मेरे को पता चला है कि कई हजार रुपए के पानी के गलत बिल आ गए हैं। उन सबका मैंने ऐलान किया है कि आपको पानी के बिल भरने की जरूरत नहीं है, आम आदमी पार्टी को वोट दे दो, हमारी सरकार बनेगी, हम आपके सारे गलत पुराने बिल माफ कर देंगे और फिर से आपके जीरो आने लग जाएंगे। लेकिन आपने कमल का बटन दबा दिया तो ये सारे गलत बिल भरने पड़ेंगे आप लोगों को, ये सोच लेना कमल का बटन दबाने के पहले। तीसरा है अच्छी और शानदार फ्री शिक्षा। दिल्ली के अंदर हमने शानदार सरकारी स्कूल बनाए। इनके 20 राज्यों में से एक भी राज्य ऐसा बता दो जहां पे ऐसे स्कूल हों, कहीं नहीं है इनके स्कूल। टूटे पड़े हैं स्कूल, टेंट में चल रहे हैं स्कूल, दीवारें टूटी पड़ी हैं, छतें टूटी पड़ी हैं। उत्तर प्रदेश के स्कूल जाके देख लो, 18 लाख बच्चे दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं। मैं पूछना चाहता हूं, क्या आप चाहते हो आपका बच्चों का भविष्य फिर से अंधकार में हो जाए? आज <coughs> दिल्ली के सरकारी स्कूलों से बच्चे इंजीनियर बन रहे हैं, डॉक्टर बन रहे हैं, भविष्य बन रहा है बच्चों का, रिक्शे वालों के बच्चों का, मजदूरों के बच्चों का। फिर से आपका भविष्य खराब हो जाएगा आपके बच्चों का, ये स्कूल फिर से बर्बाद हो जाएंगे अगर आपने इनको वोट दिया तो। आज चौथी रेवड़ी है, आज दिल्ली के अंदर शानदार मोहल्ला क्लिनिक बन गए, सरकारी अस्पताल बन गए जहां पूरा इलाज मुफ्त है, सारी दवाइयां मुफ्त मिलती हैं। इनके किसी भी स्टेट के अंदर चले जाओ, 20 राज्यों में कहीं भी सरकारी अस्पताल अच्छे नहीं है, टूटे फूटे पड़े हैं सारे सरकारी अस्पताल। अगर दिल्ली में आपने इनको वोट दे दिया तो फिर से ये सारे सरकारी अस्पताल खराब हो जाएंगे। क्या आप चाहते हो कि फिर से सरकारी अस्पताल खराब हो और आपके घर में अगर बीमार हो जाए कोई और हजारों रुपए खर्च करके प्राइवेट में इलाज कराना पड़े? पांचवी रेवड़ी है महिलाओं को मुफ्त यात्रा, बस यात्रा। इनके 20 राज्यों में से किसी में भी महिलाओं को बस यात्रा मुफ्त नहीं मिलती। बीजेपी की हमेशा मांग रही है कि भाई हम इनकी ब-, बस यात्रा जो है मुफ्त बंद होनी चाहिए। तो अगर ये आ गए तो बस यात्रा, मुफ्त बस यात्रा बंद कर देंगे और बुजुर्गों के लिए जो तीर्थ यात्रा की स्कीम है वो भी ये लोग बंद कर देंगे।
तो ये छह रेवड़ियां हम दे रहे हैं। ये छह रेवड़ियां बीजेपी अगर आ गई तो बंद कर देगी।
हमने इस साल लोकसभा चुनाव देखे, हरियाणा चुनाव देखा, महाराष्ट्र चुनाव देखा। केंद्र में बीजेपी की सरकार थी, हरियाणा में पूर्ण बहुमत की बीजेपी की सरकार थी, महाराष्ट्र में बीजेपी समर्थित महायुति की सरकार है। इन तीनों चुनावों में आपने देखा होगा कि बीजेपी ने कहीं भी अपने कामों को लेकर जनता से वोट नहीं मांगे। किसी भी राज्य में बीजेपी के नेताओं ने ये नहीं कहा कि हमारी सरकार ने ये काम जनता के लिए किया है इसीलिए हमको वोट दो। हर जगह उनके मुद्दे सिर्फ और सिर्फ लोगों को भड़काने और आपस में लड़ाने वाले रहे हैं। हाल ही के दो चुनाव देखिए, हरियाणा और महाराष्ट्र में, जहां बीजेपी के नेताओं ने बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे जैसे बयानों पर ही चुनाव लड़ा। हिंदुत्व के मुद्दे के दम पर लोगों को भड़का कर ही चुनाव लड़ा। सरकार में रहते हुए उन्होंने क्या किया, इसका जिक्र बीजेपी के किसी भी नेता ने मंच से किया ही नहीं। दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इसे ही अपना मुद्दा बना लिया है और अब वो जनता के बीच में अपने लिए किए गए कामों के दम पर जनता से वोट मांग रहे हैं। केजरीवाल ने जनता को मुफ्त बिजली दी, मुफ्त पानी दिया, मुफ्त की अच्छी शिक्षा दी और मोहल्ला क्लिनिक बनवाए। इन सभी मुद्दों को, के दम पर केजरीवाल एक बार फिर से जनता को अपने कराए गए कामों को गिनाने की कोशिश कर रहे हैं और इसी दम पर चुनाव हुंकार फूंक दिया है। फिलहाल देखना होगा कि केजरीवाल के इन दावों का असर दिल्ली की जनता पर कितना पड़ता है। लगातार सरकार में रहते हुए केजरीवाल क्या एक बार फिर से तीसरी बार दिल्ली में सरकार बना पाते हैं या नहीं, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन ये जरूर तय है कि आम आदमी पार्टी आसानी से दिल्ली की सत्ता को छोड़ने वाली नहीं है। इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें 4PM।